Nurses good evening. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं गुजरात में जो Staff Nurse का पेपर हुआ है 20 जून 2021 को। जनरली हमारे चैनल पर जब भी पेपर होता था, कोई सा भी पेपर हो नर्सिंग का, वो विद इन वन और टू आवर में सॉल्व करवा दिया जाता था, बट आज थोड़ा सा लेट हो गया है। कल पेपर हुआ था 20 जून को, आज ट्वेंटी फर्स्ट जून है। तो पेपर को सॉल्व करने के पहले आप सभी को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज का ये डे आप याद रखिए, क्योंकि आपके नर्सिंग एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि हम हर साल इंटरनेशनल योगा डे कब सेलिब्रेट करते हैं, तो ट्वेंटी फर्स्ट जून को। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन को ज़रूर प्रेस कर लें। और ये जो यहाँ पर हम आंसर की जो क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं गुजरात का, ये दोनों लैंग्वेज में, गुजराती एंड इंग्लिश। तो हम यहाँ पर जो पेपर देखेंगे तो एक क्वेश्चन पेपर बहुत ही अच्छा और सरल पेपर आया था, मैं यही कहूँगी, बट आपके एक्सपीरियंस के बेस पे आप लोग भी कमेंट बॉक्स में बताना कि आपका पेपर कैसा गया। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आया है, cervical softening and uterine shuffle are classified as which of the following. तो cervical softening and uterine shuffle है किस टाइप के साइन है प्रेगनेंसी के? ऑप्शन में positive sign of pregnancy, presumptive sign of pregnancy, diagnostic sign of pregnancy या फिर प्रोबेबल साइन ऑफ प्रेगनेंसी। तो ये सभी किस टाइप के साइन है? ये सभी ऑब्जेक्टिव साइन। तो ये जो ऑब्जेक्टिव साइन है यहाँ पर, ये कौन से साइन है? ये है probable sign of pregnancy. Cervical softening का मतलब होता है गॉडेल साइन। तो किस टाइप के साइन है? Probable sign of pregnancy. तो यहाँ पर सही आंसर आपका क्या होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, on which of the following area would the nurse expect to observe chloasma. तो कोलाज्मा और मेलाज्मा जो कि प्रेगनेंसी में दिखने वाले साइन हैं, तो ये किस एरिया में ऑब्जर्व करेंगे? ऑप्शन में abdomen, breast and thigh, chest, neck, arms and legs, breast areola and nipples या फिर चीक्स, फोरहेड एंड नोज। तो मोस्टली जो कोलाज्मा और मेलाज्मा साइन होते हैं, जिसको प्रेगनेंसी फेस मास्क के नाम से भी जाना जाता है, तो ये कहाँ पर देखने को मिलते हैं? Generally cheeks, forehead and nose पर। तो यहाँ पर इसका आंसर आपका क्या होगा? डी। कोलाज्मा को क्या कहा जाता है और मेलाज्मा नाम से भी इसको जाना जाता है, और फेस मास्क है प्रेगनेंसी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following complication is most likely responsible for a delayed postpartum haemorrhage. तो डिले पीपीएच के लिए कौन सा कॉम्प्लिकेशन रिस्पॉन्सिबल हो सकता है?
तो यहाँ पर ऑप्शन में uterine sub involution, perineal laceration, clotting deficiency या फिर सर्वाइकल लेसरेशन। डिले पीपीएच का जो रीजन होगा वो क्या हो सकता है? वो होगा uterine sub involution. Uterine sub involution का मतलब है कि जो यूट्रस है विद इन सिक्स वीक के क्या हो जाता है, जो पेरिनियम परपीरियम पीरियड होता है उसमें यूट्र यूट्रस है जो नॉर्मल अपने नॉन प्रेग्नेंट कंडीशन में रिवर्ट बैक होती है, बट इस केस में सब इन्वोल्यूशन में क्या होगा, यूट्राइन नॉर्मल कंडीशन बैकवर्ड नहीं हो रही है नॉन प्रेग्नेंट स्टेट में, तो ये सबसे ज़्यादा मेन कॉम्प्लिकेशन बन सकता है पीपीएच का। डिले पोस्टपार्टम हेमरेज के लिए रिस्पॉन्सिबल क्या होगा, यूट्राइन सब इन्वोल्यूशन। तो ये है जो बी सेट है, किसी को सी सेट मिला होगा, किसी को डी सेट। तो यहाँ पर आप लोग अपने क्वेश्चन एक बार ज़रूर चेक कर लें आपने क्या आंसर किया है। क्वेश्चन नंबर फोर है, when delivering the baby's head the nurse support the mother's perineum to prevent tear, this technique is called. जब बेबी का हेड डिलीवर हो रहा हो तो नर्स सपोर्ट करती है मदर के पेरिनियम को, किससे, टीयर से प्रिवेंट करने के लिए कि किसी भी तरीके लेसरेशन और टीयर ना हो। तो ये टेक्निक क्या कहलाएगी? ऑप्शन में Ritgen's Ritgen's technique, Sledge manoeuvre, Duncan manoeuvre या फिर मार्मेट्स टेक्निक। तो ये जो यहाँ पर टेक्निक कहलाएगी ये कौन सी टेक्निक कहलाएगी, रिटगेंस टेक्निक। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, ए। नेक्स्ट है यहाँ पर the peak point of uterine contraction is called. तो पीक पॉइंट पूछा है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन का, तो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन का पीक पॉइंट क्या कहलाता है? ऑप्शन में डेसलरेशन, एसेलरेशन, एक्मी या फिर एक्सियोम। तो पीक पॉइंट कहलाता है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन का एक्मी। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या आना चाहिए, सी। एक्मी क्या कहलाता है, peak point. Next is when the shiny portion of the placenta comes out first, this is called which mechanism. तो प्लेसेंटा के दो पोर्शन होते हैं, एक मैटरनल साइड और एक फीटल साइड का। तो प्लेसेंटा का जो शाइनी पोर्शन यदि पहले बाहर आता है तो ये कौन सी मैकेनिज्म कहलाएगी? ऑप्शन है डनकन, स्लज, हैगरस्टाइन या फिर सफल। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, स्लज। क्या होगा, स्लज। यदि प्लेसेंटा का शाइनी पोर्शन पहले बाहर आता है तो स्लज, और यदि जो मीटी पोर्शन बाहर आता है जो कि खुरदुरा टाइप का रहेगा तो क्या कहलाएगा, डनकन मैकेनिज्म। बट यदि यहाँ पर क्या पूछा है, साइनी पूछा है, तो आपको आंसर क्या करना है, ऑप्शन बी को मार्क।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, the first permanent tooth to erupt is. तो फर्स्ट परमानेंट टूथ की एज पूछी है कि कब आता है। ऑप्शन में central incisor at six year, molar at six year, pre molar at six year, lower canine at six to seven year. तो फर्स्ट परमानेंट टूथ है जो कब आता है? मोलार एट सिक्स ईयर, छः साल की एज में मोलार है जो फर्स्ट टीथ सबसे पहले आएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर question number eight, three C signs including coughing, choking and cyanosis are the clinical feature of. तो थ्री सी साइन है किस डिसीज में देखने को मिलेंगे? ऑप्शन में lactose intolerance, cleft lip, pyloric stenosis या फिर ट्रैकियो इसोफेगल फिस्टुला। तो थ्री सी साइन है देखने को मिलेंगे ट्रैकियो इसोफेगल फिस्टुला में। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? D. Next is according to Rubin's theory of maternal role adaptation, the mother will go through three stage during postpartum period, these stage are. तो रूबिन थ्योरी के अकॉर्डिंग मैटरनल रोल अडॉप्टेशन या फिर साइकोलॉजिकल अडॉप्टेशन में मदर है जो आफ्टर डिलीवरी के बाद पोस्टपार्टम पीरियड में थ्री स्टेज से गुजरेगी, तो ये स्टेज क्या कहलाएंगी? तो यहाँ पर इसका डायरेक्ट हम आंसर देखेंगे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो वो होगी taking in, taking hold and letting go. तो मदर है जो रोल अडॉप्टेशन की प्रोसेस रहेगी, साइकोलॉजिकल प्रोसेस रहेगी, जिसको mother after delivery postpartum period जो कहलाता है उसको इन तीन स्टेज में हैंडल करेगी। टेकिंग इन, जो भी इमोशंस है, जो भी एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है उसको क्या करेगी, टेकिंग इन, उस चीज़ को होल्ड करेगी and then let it go. तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर question number ten, what do you mean by fetal macrosomia? Fetal macrosomia का मतलब क्या होगा? ऑप्शन में birth weight less than one point five K G, large size head of a newborn, fetal distress, birth weight more than four point five K G. तो फीटल मैक्रोसोमिया का मतलब होगा birth weight more than four point five K G. Birth weight generally Indian babies का two point five to three point five K G की कैटेगरी में कंसीडर किया जाता है, बट यदि बर्थ वेट साढ़े चार किलो से फोर पॉइंट फाइव के जी से ज़्यादा हो तो इसको फीटल मैक्रोसोमिया की कंडीशन में लाया जाता है। और ये बेबी जो फीटल मैक्रोसोमिया के कंडीशन वाले बेबी होते हैं, ये जनरली जो मदर डायबिटिक होती हैं उनके बेबीज इसी तरीके के डिलीवर होते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर endometrium of pregnant uterus is known as. तो प्रेग्नेंट यूट्रस का जो एंडोमेट्रियम है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है डेसिडुआ। ऑप्शन में है chorionic villi, morula, trophoblast, but answer आपका क्या होगा? Decidua. Next is which of the following is the nurse initial action when umbilical cord prolapse occur. तो जब अम्बिलिकल कॉर्ड है प्रोलैप्स हो रही हो तो एज ए नर्स आपका फर्स्ट इनिशियल एक्शन क्या होगा?
ऑप्शन में apply sterile warm saline dressing to the exposed cord, place the patient in the knee chest position in bed, notify the physician and prepare for delivery, begin monitoring maternal vital sign and FHR। तो यहाँ पर आपका इनिशियल एक्शन पूछा है कि ये आपका स्किल बेस्ड क्वेश्चन में भी हो जाएगा जो MP CHO का एग्जाम देने वाले हैं। यदि अम्बिलिकल कॉर्ड प्रोलैप्स होती है तो आपका जो फर्स्ट इनिशियल एक्शन है वो क्या होगा, वो होगा place the patient in a knee chest position in bed. तो ये क्या करेगा, minimise the pressure on the cord. तो जब आप पेशेंट को नी चेस्ट पोजीशन में बेड पर बिठा देते हैं, यदि अम्बिलिकल कॉर्ड प्रोलैप्स हो रही है तो ये क्या करेगा, जो अम्बिलिकल कॉर्ड पर प्रेशर पड़ रहा है ये क्या करेगा, इसको मिनिमाइज करेगा। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, which of the following would the nurse assess in a client experiencing abruptio placenta. तो यदि किसी क्लाइंट को एब्रप्टो प्लेसेंटा की कंडीशन हो रही है तो कौन से साइन आपको देखने को मिलेंगे? ऑप्शन में palpable fetal outline, bright red painless vaginal bleeding, soft and non tender abdomen, concealed और एक्सटर्नल डार्क रेड ब्लीडिंग। तो एब्रप्टो प्लेसेंटा है जो एंटीपार्टम हेमरेज का मोस्ट कॉमन कॉज है और इसमें क्या होगा, कंसील्ड और एक्सटर्नल डार्क रेड ब्लीडिंग है जो देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, D. Next is a nurse is reviewing the record of a client in the labor room and notes that the nurse midwife has documented that the fetus is at minus one station. The nurse determined that the fetal presenting part is. तो three minus one two three and plus one two three station है जो रखे जाते हैं। तो फीटस का पूछा है कि माइनस वन स्टेशन पर है तो आप फीटल प्रेजेंटिंग पार्ट है जो कहाँ तक रहेगा, तो फीटल प्रेजेंटिंग पार्ट होगा 1 centimetre above the ischial spine. Answer क्या होगा आपका यहाँ पर, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर question number 15, which of the following features is incorrect about pathological jaundice in a newborn. तो कौन सा सेंटेंस गलत है पैथोलॉजिकल जॉइंटिस को लेके न्यूबॉर्न में? ऑप्शन में appears within first 24 hour, always treatment is required, bilirubin encephalopathy may be seen, never appears within 24 hour of birth. जो पैथोलॉजिकल जॉइंटिस होता है ये कभी भी 24 घंटों के अंदर देखने को नहीं मिलता है बेबीज़ में। जनरली 24 टू 48 आवर के बाद डिलीवर होने के बाद ही बेबीज़ में पैथोलॉजिकल जॉइंटिस सीन होगा और ये नॉर्मल है, बट कभी कभी ये ठीक भी पैथोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल दो तरीके के जॉइंटिस देखने को मिलेंगे बेबी में, बट पैथोलॉजिकल जॉइंटिस है जो कभी भी within 24 hour of birth में देखने को नहीं मिलेगा। यदि विद इन 24 आवर के मिलता है तब आपको इनिशियल ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ेगी।
और जो पैथोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल जॉइंटिस है जो जनरली 24 आवर ऑफ बर्थ के बाद देखने को मिलेगा आपके लिए, बट जो पैथोलॉजिकल जॉइंटिस है ये कितना है यहाँ पर, appears within first 24 hour, 24 घंटों के अंदर देखने को आपको मिलेगा। ऑलवेज ट्रीटमेंट की ज़रूरत होगी, फोटोथेरेपी की ज़रूरत पड़ सकती है, बिलीरुबिन इंसेफेलोपैथी भी हो सकती है। बट जो फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस होता है बेबी में ये जनरली 24 टू 48 आवर के बाद देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, D, never appears within 24 hour of birth. Next है यहाँ पर bronze baby syndrome is a complication of. तो ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम किसका कॉम्प्लिकेशन है? ऑप्शन है chemotherapy, phototherapy, exchange blood transfusion या फिर फिनोबार्बिटोन। तो ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम किसका है जो कॉम्प्लिकेशन है, फोटोथेरेपी का। बेबीज को जब बिलीरुबिन लेवल बढ़ा हुआ है तो उसको ट्रीट करने के लिए, जॉन्डिस को ट्रीट करने के लिए जो थेरेपी यूज़ की जाती है वो है फोटोथेरेपी। और ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम इसी का एक कॉम्प्लिकेशन है, किसका, फोटोथेरेपी का। Next is the following are sign that the placenta has detached except. तो सभी यहाँ पर साइन है कि प्लेसेंटा क्या हो रहा है, डिटैच्ड हो रहा है, बट किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में sudden gush of blood, mother feels like bearing down, uterus become more globular, lengthening of the cord. तो तीन क्लासिकल साइन है प्लेसेंटा डिटैच्ड होने के, sudden gush of blood, uterus become more globular and lengthening of the cord. But mother feels like bearing down, तो ये इसका साइन बिल्कुल भी नहीं है। So is the right answer is B. Next question की तरफ मूव करेंगे, question number 19। To determine if the cause of infertility is a blockage of the fallopian tube, the test to be done is. यदि पता चलता है, यदि आपको कंफर्म करना है कि फैलोपियन ट्यूब में क्या है, कोई ब्लॉकेज है, फैलोपियन ट्यूब एक हॉलो स्ट्रक्चर टाइप से, पाइपलाइन टाइप से होती है, यदि इसमें कोई ब्लॉकेज है जिसके कारण इनफर्टिलिटी हो रही है, कंसीव नहीं कर पा रहा है कोई, कौन सा टेस्ट करवाया जाएगा? ऑप्शन में Rubin's test, post coital test, Horner's test या फिर नन ऑफ the above. तो ये टेस्ट परफॉर्म किया जाएगा फैलोपियन ट्यूब की ब्लॉकेज को फाइंड आउट करने के लिए, वो क्या होगा, Rubin's test. Next is question number 20। If the weight of newborn is less than 10 percentile for gestational age then the baby is called. तो यदि बेबी का, न्यूबॉर्न बेबी का जो बर्थ वेट है वो कितना है, 10 परसेंटाइल से भी कम है जो जेस्टेशनल एज है उसके अकॉर्डिंग, तो बेबी क्या कहलाएंगे? ऑप्शन में है low birth weight baby, preterm baby, small for gestational age baby और प्रीमेच्योर बेबी।
तो जो बेबी कहलाएंगे tenth percentile for gestational age से कम है बेबी का वेट, तो ये बेबी कहलाते हैं स्मॉल फॉर जेस्टेशनल एज और intra uterine growth restricted child. Low birth weight babies में वो बेबीज आएंगे जिनका बर्थ वेट 2.5 केजी से कम हो। प्रीटर्म बेबी में वो बेबीज आएंगे जिनका जेस्टेशनल पीरियड है 37 वीक के पहले ही डिलीवर हो गए हो। प्रीमेच्योर बेबीज में वो बेबी आएंगे जो फुल टर्म हुए हैं बट क्या है कम्प्लीटली पूरे तरीके से मैच्योर नहीं है, तो वो बेबीज इसमें आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, question number 21। A mosquito bites a person who subsequently develops fever and rashes, what type of transmission would this be? तो यदि कोई पर्सन को मॉस्क्यूटो काटता है और उसको फीवर और रैशेस आते हैं उस पर्सन को, तो किस टाइप का ट्रांसमिशन कहलाएगा? ऑप्शन में mechanical vector, biological vector transmission, direct contact transmission या फिर व्हीकल ट्रांसमिशन। तो ये जो पर्सन को मॉस्क्यूटो ने काटा, फीवर रैशेस डेवलप हुए हैं, कौन सा ट्रांसमिशन है? तो ये बायोलॉजिकल वेक्टर ट्रांसमिशन। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? B. Next is which one of the following is not millennium development goal. तो हमने मिलेनियम डेवलपमेंट गोल बहुत पहले पढ़ाया था आपके लिए, तो इसके सभी पॉइंट हैं बट किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में improve maternal health, combat HIV AIDS, malaria and other disease, ensure environmental sustainability, develop a local partnership for development. Millennium development goal में है जो लोकल पार्टनरशिप को प्राथमिकता बिल्कुल भी नहीं दी गई है, तो यहाँ पर इसका आंसर आपका क्या होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, जो कि मोस्टली एग्जाम में आता है क्वेश्चन। यहाँ पर क्वेश्चन है कि JSY scheme operating under Janani Shishu Suraksha Yojana क्या है? यहाँ पर जननी शिशु सुरक्षा योजना JSSY स्कीम है, यहाँ पर किसके अंडर में आएगी या फिर कौन इसको ऑपरेट करता है? ऑप्शन में ICDS, NRHM, NHM या फिर NUHM। तो जननी शिशु सुरक्षा योजना है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट को कम करने के लिए, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट को कम करने के लिए लॉन्च की गई थी JSY स्कीम के बाद। तो ये किसके अंदर आती है या फिर इसको कौन ऑपरेट करता है? इसको ऑपरेट करता है national rural health mission NRHM। यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा आपका? बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर which cells are destroyed by HIV। तो HIV AIDS में कौन सी सेल्स डिस्ट्रॉयड होती हैं? ऑप्शन में है A helper cells, K helper cells, T helper cells या फिर वाई हेल्पर सेल्स। तो HIV में जो सेल्स डिस्ट्रॉय होती हैं वो होती हैं टी हेल्पर सेल। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? C. Next, gas gangrene is caused by which of the following micro organism. तो गैस गैंग्रीन है जो एक बैक्टीरिया के द्वारा होने वाली प्रॉब्लम है, इसका पॉजिटिव एजेंट कौन है? क्लोरिस्टीडियम परफ्रिंगन्स। कौन है? Clostridium perfringens. Next is what is the shape of the lymph node. तो लिम्फ नोड किस शेप के होते हैं? ऑप्शन में ट्यूबुलर, सर्कुलर या फिर क्यूबॉइडल और किडनी और ओवल शेप्ड। तो लिम्फ नोड होते हैं किडनी और ओवल शेप में।
नेक्स्ट है epidemiological triad does not include. तो जो एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड है और ट्रायंगल है उसमें क्या इंक्लूड नहीं है? Host, agent, risk factor of environment. तो होस्ट, एजेंट, एनवायरनमेंट तीनों चीज़ें इंक्लूड हैं, जो नहीं है वो क्या है? रिस्क फैक्टर्स हैं जो एपिडेमियोलॉजिकल ट्रायड का पार्ट नहीं है। ट्रायड का मतलब होता है थ्री और जो ट्रायंगल है उसमें वन वन चीज़ें हैं शो की जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A blanket from a child with chickenpox is likely to be contaminated with the virus that caused chickenpox. What is the blanket called? यदि किसी बच्चे को चिकन पॉक्स हुआ है, उसका जो कंटामिनेटेड ब्लैंकेट है वो भी उसमें वायरस चिपके हुए होंगे, तो जो वायरस है वो क्या कर सकते हैं, किसी दूसरे को चिकन पॉक्स कर सकते हैं। तो ब्लैंकेट क्या कहलाएगा यहाँ पर? ऑप्शन में फॉर्मीट, होस्ट, पैथोजन और वेक्टर। तो ब्लैंकेट कहलाएगा यहाँ पर फॉर्मीट, क्योंकि अभी रिसेंट में यदि आपको यहाँ से चिकन पॉक्स में, चिकन पॉक्स या फिर आप अभी रिसेंट में कोविड को ही ले लो, यदि आपने बाहर से कोई सामान मंगवाया, आप भले कहीं बाहर बिल्कुल भी ना जा रहे हों घर से, यदि आपने जो बाहर से सामान मंगवाया है, कुछ भी सामान मंगवाया है, उसको आपने सैनिटाइज नहीं किया है, तो उसमें हो सकता है कि कोविड के जो वायरस हैं चिपके हुए हो सकते हैं। तो जो सामान आया है आपका कोई सा भी, वो क्या कहलाएगा? फॉर्मिट। सेम थिंग यहाँ पर भी है कि यदि किसी बच्चे ने ब्लैंकेट जो यूज़ किया है, चिकन पॉक्स है उस बच्चे को, तो वो ब्लैंकेट में भी वायरस चिपके होंगे, तो क्या कहलाएगा? कंबल। यहाँ पर ब्लैंकेट को क्या कहा गया है? Fomite. Next is which committee was constituted for strengthening medical education and support man power. तो कौन सी कम्युनिटी ने कॉन्स्टिट्यूट किया था कि मेडिकल एजुकेशन और सपोर्ट मैन पावर करना है? ऑप्शन में करतार सिंह, श्रीवास्तव, जंगलवाला या फिर भोर कमेटी। तो ये काम किया था श्रीवास्तव कमेटी ने। नेक्स्ट है the treatment of tuberculosis is called as DOTS because. तो डॉट्स क्यों कहा गया है टीबी के ट्रीटमेंट के लिए? ऑप्शन में it's a communicable disease, DOTS indicate name of the drugs, treatment given under observation, treatment given is various intervals. तो ट्यूबरक्लोसिस के ट्रीटमेंट में जो डॉट्स यूज़ किया जाता है, जो ट्यूबरक्लोसिस का ट्रीटमेंट ही डॉट्स कहलाता है। तो ये क्यों कहलाता है? क्योंकि जो ट्रीटमेंट अंडर ऑब्जर्वेशन में दिया जाता है। Next question, question number 31, which of the following is not a pillar of women entrepreneurship platform by NITI Aayog. तो नीति आयोग के द्वारा जो डब्ल्यू ई पी है, वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म है, इसका पिलर कौन सा नहीं है? ऑप्शन में विचार शक्ति, कर्म शक्ति, इच्छा शक्ति और ज्ञान शक्ति। तो इसके पिलर में जो नहीं आता है वो क्या है? तो वो है विचार शक्ति। बाकी कर्म शक्ति, इच्छा शक्ति और ज्ञान शक्ति इसी के पार्ट हैं।
Next is what is the natural family planning method. तो नेचुरल फैमिली प्लानिंग मेथड यहाँ पर कौन सी है? ऑप्शन में having sexual intercourse irrespective of any period, not having sexual intercourse in any time, having sexual intercourse with help of contraceptive से बैरियर में मेथड्स में आ जाएगा, not having sexual intercourse और the sorry on the particular days when women is fertile. तो यहाँ पर पूछा है कि नेचुरल फैमिली प्लानिंग मेथड के लिए आप क्या अपनाएंगे, तो वो होगा जब वुमेन फर्टाइल पीरियड में हो, ओवुलेशन हो रहा हो, तो उस टाइम पर <coughs> क्या करना है, सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं करना है। Next is according to Alma Ata elements of PHC are. तो पीएचसी प्राइमरी हेल्थ केयर के कितने एलिमेंट्स हैं अल्मा अटा के अकॉर्डिंग, टोटल कितने एलिमेंट्स हैं? एट एलिमेंट्स हैं जो पीएचसी के हैं। Next question <coughs> sorry, when was the Ayushman Bharat scheme launched. तो आयुष्मान भारत स्कीम है जो कब लॉन्च की गई थी? ऑप्शन में मार्च आठ दो हज़ार अठारह, अप्रैल दो हज़ार अठारह, जनवरी फर्स्ट 2018, अप्रैल थर्टी 2018। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि इस क्वेश्चन को मैं कई बार आपके लिए बता चुकी हूँ। आपको एक हिंट कर देती हूँ कि योजना 2018 में ही आई थी, बट आपको बताना है कि ये योजना लॉन्च कब की गई थी और इसको लॉन्च करने के बाद यदि आप हो सके तो कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं कि लॉन्च होने के बाद इसके जो फर्स्ट प्रायोरिटी क्या दी गई थी। क्या है question? Ayushman Bharat scheme. Ayushman Bharat scheme कब लॉन्च की गई थी और इसका क्या गोल रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है what does G stand for in a Govardhan Yojana. तो जो गोवर्धन योजना लॉन्च की गई थी तो इसमें जी का फुल फॉर्म आपको बताना है। जी का मतलब यहाँ पर क्या है? ऑप्शन में गाल्वेनिसिंग, ग्लोबल गवर्नमेंट और क्रॉस ग्रॉस सॉरी। जो गोवर्धन योजना लाई गई थी, जो भी कैटल्स होते हैं उनका जो वेस्ट है, फीकल मटेरियल है, उसको इकट्ठा करके क्या करना, कंपोस्ट में कन्वर्ट करवाना, अदर चीज़ों के लिए यूज़ करवाना, एक्सपोर्ट करवाना। तो यहाँ पर जो गोवर्धन योजना है इसमें जो गोबर का मतलब है, इसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देती हूँ, galvanising organic bio agro resources. तो यहाँ पर आपको इसका फुल फॉर्म है जो याद रखना है, हो सकता है आपसे एग्जाम में इसको पूछा जा सके। नेक्स्ट है यहाँ पर Gujarat government launched Purna project to eliminate malnutrition among girls in the age group of 14 to 18। Purna stand for. तो गुजरात सरकार ने पूर्णा प्रोजेक्ट लॉन्च किया था जिसके तहत 14 से 18 साल तक की एज ग्रुप की जो गर्ल्स हैं उनमें माल न्यूट्रिशन को एलिमिनेट करना था। तो यहाँ पर पूर्णा का फुल फॉर्म क्या है? तो यहाँ पर पूर्णा का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? Prevention of under nutrition and reduction of nutritional anaemia. तो इसका सही आंसर क्या है यहाँ पर? A, prevention of under nutrition and reduction of nutritional anaemia.
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 37, टोटल 100 MCQs आए थे, वन क्वेश्चन वन नंबर में था, 700 प्लस वैकेंसी के लिए एग्जाम हुआ था। क्वेश्चन है which method is use to remove temporary hardness of water. तो टेम्पररी हार्डनेस ऑफ वाटर को रिमूव करने के लिए कौन सी मेथड यूज की जाती है? ऑप्शन में base exchange process, permutate method, Clark method या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो मेथड यूज की जाती है वो क्या है? Clark method. Next is the characteristics of faeces in enteric fever. Enteric और टाइफॉइड फीवर में फीकल मटेरियल है जो फीसेस है, इसका क्या कैरेक्टर रहेगा? ऑप्शन में rice water diarrhoea, pea soup diarrhoea, constipation, hard bulky stool stained with blood. तो राइस वाटर स्टूल किसमें देखने को मिलता है? कोलेरा में। एंट्रिक फीवर में स्टूल का कैरेक्टरिस्टिक होता है वो होता है पी सूप डायरिया। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? B. Next is which solvent is used for dilution of BCG vaccine. तो बीसीजी वैक्सीन को डाइल्यूट करने के लिए कौन सा सॉल्वेंट यूज़ किया जाता है? तो वो है नॉर्मल सलाइन। बीसीजी वैक्सीन हमेशा नॉर्मल सलाइन में डाइल्यूट की जाती है। Next is a disease occurring at irregular interval and only in a few places is called. तो कोई ऐसी डिसीज जो कि एक इरेगुलर इंटरवल में और कुछ ही जगह पर हो रही है तो वो कौन सी डिसीज कहलाएगी? ऑप्शन में स्पोरेडिक, एंडेमिक, एपिडेमिक या फिर पेंडेमिक। तो जो डिसीज एक इरेगुलर इंटरवल में कुछ ही जगहों पर हो रही है वो डिसीज कहलाएगी sporadic disease. Next question, question number 41, 101 degree Fahrenheit will be equals to. तो 101 डिग्री फ़ारेनहाइट किसके कितने के इक्वल होगा? तो इक्वल होगा 38.3 डिग्री सेल्सियस के। यहाँ पर आप फ़ारेनहाइट टू सेल्सियस में कन्वर्ट करने का फॉर्मूला यूज़ करके भी अपने से इसको कैलकुलेट करके देख सकते हैं। तो जो 101 डिग्री फ़ारेनहाइट है इसका सेल्सियस में आप कन्वर्ट करेंगे तो कितना आएगा? 38.3। Next is the solution use to disinfected the bed linen of Covid positive patient. Covid positive patient का बेड लिनन है उसको किस डिसइनफेक्ट से आप कौन सा सॉल्यूशन यूज़ करेंगे डिसइनफेक्ट करने के लिए? ऑप्शन में डेटॉल, सोडियम हाइपोक्लोराइट, लाइजॉल या फिर सेवलॉन। तो सोडियम हाइपोक्लोराइट यूज़ किया जाता है और ये एड्स और एचआईवी पेशेंट के लिनन को भी डिसइनफेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। Next is recording of electrical activity of skeletal muscle is known as. तो मसल स्केलेटल मसल की जो रिकॉर्ड करना है मसल्स की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को, वो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में इलेक्ट्रोमायोग्राफी, इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, इलेक्ट्रोग्राफी। तो जो स्केलेटल मसल के लिए यूज़ किया जाएगा, रिकॉर्डिंग की जानी है, वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा इलेक्ट्रोमायोग्राफी। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी हार्ट के लिए यूज़ किया जाएगा। इलेक्ट्रोएंसेफेलोग्राफी ईईजी जिसको हम कहते हैं, ये ब्रेन ब्रेन में क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं उसके लिए यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? A.
Next antidote for heparin is, तो हेपेरिन का एंटीडॉट क्या होगा? ऑप्शन में vitamin K, amino caproic acid, protamine sulphate और एमनियोड्रॉन। तो हेपेरिन का जो एंटीडॉट है वो क्या होगा? Protamine sulphate. In case heparin overdose हो जाता है तो प्रोटामाइन सल्फेट देके उस ओवरडोज को हम ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट है Braden scale is used for assessing. तो ब्रैडन स्केल का यूज़ किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन में decubitus ulcer, hypertension, diabetes mellitus या फिर इन्फेक्शन। तो जो ब्रैडन स्केल है यूज़ की जाती है डेक्यूबिटस अल्सर को चेक करने के लिए। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? A. Next is normal serum sodium level is. तो नॉर्मल सीरम सोडियम लेवल पूछा है कितना होगा? ऑप्शन में है 145 से 155 MEQ पर लीटर, 135 से 145 MEQ पर लीटर, 3.5 टू 5.2 MEQ पर लीटर, 9 टू 11 MEQ पर लीटर। तो जो नॉर्मल सीरम सोडियम लेवल होता है ये कितना होता है? 135 से 145 MEQ पर लीटर। बट जो इसका बेसिक एवरेज माना जाता है वो होता है 135 से 147। बट यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग हम जाते हैं तो आंसर होगा आपका B. Next, low pitch continuous gurgling sound caused by secretion in the large airways called. तो लार्ज एयरवे में कोई सीक्रेशन के कारण लो पिच्ड और कंटिन्यूअस गर्गलिंग साउंड आ रहा है, क्या कहलाएगा? ऑप्शन है वीजिंग, रॉन्चाई, कफिंग या फिर स्ट्राइडर। तो साउंड कहलाएगा wheezing sound. Next is anti helminthic enema is given to. तो एंटी हेलमेंथिक एनीमा किसके लिए दिया जाएगा? Remove the flatus, remove foreign particles, softening hard faecal matter, destroy intestinal parasite. तो जो एंटी एंथेलमेंटिक एनीमा दिया जा रहा है किसके लिए दिया जा रहा है? डिस्ट्रॉय इंटेस्टाइनल पैरासाइट्स के लिए। फ्लैटस को रिमूव करने के लिए कार्मिनेटिव एनीमा दिया जाता है। ये एनीमा आपको याद रखना है, मैंने आपसे लास्ट टाइम भी कहा था, एक क्वेश्चन जो स्टेट लेवल के पेपर होते हैं उनमें आ ही जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है highest level of need according to Maslow hierarchy model is. तो मास्लो हायरार्की मॉडल के अकॉर्डिंग जो हाईएस्ट लेवल नीड है वो क्या है? Physiological, self actualization, safety and security या फिर लव एंड बिलोंगिंग्स। तो लोएस्ट लेवल की पूछते तो फिजियोलॉजिकल नीड होती है, बट यहाँ पर हाईएस्ट लेवल नीड पूछी है तो क्या है? सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो आंसर क्या होगा आपका यहाँ पर बी। तो जिन भी लोगों ने गुजरात का जो मैंने दो दिन पहले परसों ही पेपर अपलोड किया था वो देखा होगा, उनको बहुत हेल्प मिली होगी, क्योंकि उसमें से दो तीन चार क्वेश्चन से ज़्यादा ही क्वेश्चन यहाँ पे आए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर question number fifty, human anatomical waste should be discarded in following coloured container in hospital. तो जो ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट है इसको किस कलर के बैग में है जो डिस्कार्ड किया जाएगा, कंटेनर में डिस्कार्ड किया जाएगा। ऑप्शन में रेड, ब्लू, ब्लैक या फिर येलो। तो जो ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट है ये डिस्कार्ड किया जाएगा येलो कलर के बैग में। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? C. Next is best time to collect sputum sample for AFB, acid fast bacilli, या फिर एसिड फास्ट बेसिलाई की जगह मैं भी कह सकते हैं ट्यूबरक्लोसिस के बैक्टीरिया को पता करने के लिए कब हम स्पुटम का कलेक्शन करेंगे, क्योंकि टीबी का जो बैक्टीरिया है वो भी एक एसिड फास्ट बेसिलाई है। ऑप्शन में morning after wake up, after breakfast, in evening, whenever the person cough. तो एएफबी जो एसिड फास्ट बेसिलाई है इसको यदि हम इसके लिए सैंपल कलेक्ट करना है स्पुटम का तो मॉर्निंग आफ्टर वेकअप है जो बेस्ट टाइम रहेगा। Next, lateral curvature of spine is called. तो लेटरल कर्वेचर ऑफ स्पाइन क्या कहलाएगा? स्कोलियोसिस। क्या कहलाएगा? स्कोलियोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है universal recipient blood group is. तो यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहा है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट कौन है? A B group. Universal donor होता तो ओ ग्रुप, यूनिवर्सल रेसिपिएंट है तो A B group. Next is stiffness occurs in the body after death is known as. तो बॉडी में डेथ के बाद जो स्टिफनेस होती है वो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में algor mortis, livor mortis, rigor mortis, tardive mortis. तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, ये जनरली नॉर्सेट, ईएसआईसी इस टाइप के जो पेपर होते हैं उसमें पूछ लिया जाता है। तो अल्गार मॉर्टिस का मतलब होता है डेथ के बाद जो बॉडी में टेम्परेचर चेंज होता है वो कहलाएगा, और जो बॉडी में स्टिफनेस आती है, जकड़न आती है, वो क्या कहलाएगा? राइगर मॉर्टिस। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? सी, राइगर मॉर्टिस। और जो लिवर मॉर्टिस है इसका मतलब होता है लिविडिटी और हाइपोस्टेसिस। इसमें क्या होगा? Blood to lower depending area, जो बॉडी है इसमें बॉडी में क्या हो रहा है, कलर, बॉडी का कलर धीरे धीरे चेंज होगा क्योंकि ब्लड क्या होगा, लोअर एरिया की तरफ सर्कुलेट होने लगेगा इसके कारण। तो यहाँ पर मेनली दो पॉइंट याद रखना, एल्गोर मॉर्टिस, इसमें क्या होगा, बॉडी का जो टेम्परेचर है आफ्टर डेथ के बाद वो घटेगा, बॉडी ठंडी पड़ने लगती है जनरली जब कहते हैं, और बॉडी में स्टिफनेस आ रही है तो rigor mortis. Next is tapping over facial nerve cause twisting of the facial muscles is known as. तो टैपिंग ओवर फेशियल नर्व्स, इसके कारण क्या होगा, फेशियल मसल्स में ट्विस्टिंग होगी, तो ये क्या कहलाएगा? ऑप्शन में Chvostek sign, Chadwick sign, Trousseau sign या फिर होमन साइन। तो ये कहलाएगा चॉवस्टिक साइन। नेक्स्ट आया था आपको ड्रग कैलकुलेशन का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, 500 ml of IV fluid needs to be administered over 5 hour, drop factor is 20, calculate drops per minute. तो यहाँ पर आपको ड्रॉप्स पर मिनट कैलकुलेट करनी है कि एक मिनट में कितनी ड्रॉप्स दी जाएंगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर question number 57, sharp instrument should not be sterilised by. जितने भी शार्प इंस्ट्रूमेंट होते हैं इसको कहाँ पर स्टरलाइज हम नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन में cooling, boiling, hot air oven या फिर एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन। तो जो, जो भी शार्प इंस्ट्रूमेंट होते हैं इनको बॉइलिंग के द्वारा हम स्टरलाइज नहीं कर सकते। नेक्स्ट है ideal ratio of nurse to patient in an ICU. तो आईसीयू में जो आइडल रेशियो होता है नर्स पेशेंट का वो होता है वन बाय वन। नेक्स्ट है method used for administering medication into the ear is called. तो कान में जो दवाई डाली जाती है उसको कौन सी मेथड कहलाती है, वो कहलाती है इंस्टिलेशन। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको मैं डायरेक्ट इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, ए, इंस्टलेशन। नेक्स्ट है which of the following is an example of objective data. तो इनमें से ऑब्जेक्टिव डाटा का एग्जाम्पल क्या है? ऑप्शन में feeling of worry, pain in abdomen, nausea, discolouration of the skin. जो चीज़ हम देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, वो क्या है यहाँ पर, डिसकलरेशन ऑफ द स्किन। बाकी सभी चीज़ें तो पेशेंट बता रहा है, वो सब्जेक्टिव डेटा है। तो हमने ऑब्जर्व किया है वो क्या है, discolouration of the skin. Next question है question number 61, Levin shunt is done in. तो लेवन शंट किसके लिए यूज किया जाता है? ऑप्शन में एसाइटिस, पेरिटोनाइटिस, सिरोसिस या फिर अपेंडिसाइटिस। तो जो लेवन शंट है किसके लिए यूज़ किया जाता है? एसाइटिस में जो भी फ्लूइड हो रहा है उसको ट्रीट करने के लिए लेवन शंट का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है Cushing syndrome will produce increased. तो कुशिंग सिंड्रोम में किसका लेवल बढ़ने लगेगा? ऑप्शन है urine output, serum potassium, glucose level या फिर इम्यून रिस्पॉन्स। तो कुशिंग सिंड्रोम में जिस लेवल बढ़ेगा वो होगा ग्लूकोज लेवल। नेक्स्ट क्वेश्चन है most common injury in blunt abdominal trauma. यदि ब्लंट एब्डोमिनल ट्रॉमा होता है तो इंजरी कहाँ पर होगी? ऑप्शन है किडनी, लिवर, ब्लैडर या फिर स्प्लीन। तो जो यहाँ पर, अ, ब्लंट एब्डोमिनल ट्रॉमा होता है तो स्प्लीन को इंजर्ड होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। ऑप्शन में fracture of the distal radius is called. तो डिस्टल रेडियस में यदि फ्रैक्चर होता है तो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में Hume fracture, Monteggia fracture, Galeazzi fracture या फिर कोलिस फ्रैक्चर। तो यदि डिस्टल रेडियस में फ्रैक्चर होता है तो कहलाएगा कोलिस फ्रैक्चर। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, question number 65, spasm of the facial muscles occur in. तो फेशियल मसल्स में स्पाज्म किसके कारण होगा? हाइपरथायरॉयडिज्म में होगा, हाइपरकैल्सेमिया में, टिटेनी में कि हाइपरकैलेमिया में? तो जो फेशियल मसल्स में स्पाज्म देखने को मिलेगा वो किस में देखने को मिलेगा? मिलता है टिटेनी में जनरली। तो आंसर होगा आपका यहाँ पर C. Next is complication of bronchiectasis is. तो ब्रोंकियोक्टेसिस का कॉम्प्लिकेशन क्या होगा? ऑप्शन में cerebral haemorrhage, sorry cerebral abscess, lung abscess, amyloidosis या फिर डी ऑल ऑफ द अबव। तो ब्रोंकियोक्टेसिस का जो कॉम्प्लिकेशन है वो सभी ये हो सकते हैं।
Next is which among the following diabetes mellitus is characterized by the damage to beta cells. तो कौन सी डायबिटीज में बीटा सेल्स क्या होंगी, डैमेज होंगी? टाइप फर्स्ट, सेकंड, जेस्टेशनल या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो बीटा सेल डैमेज होंगी टाइप फर्स्ट डायबिटीज मेलाइटिस में। Next is low और absent glucose in cerebrospinal fluid indicate. तो यदि सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड में ग्लूकोज है ही नहीं या फिर एब्सेंट है तो ये किस कंडीशन में होगा? बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस, वायरल मेनिंजाइटिस या फिर ब्रेन एब्सेस में। तो जनरली जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस होती है, उसमें जो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड है उसमें ग्लूकोज या तो ना के बराबर रहेगा या बिल्कुल भी नहीं रहेगा, एब्सेंट रहेगा। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका? ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 69, an agent that inhibit the growth of bacteria. तो ऐसे एजेंट जो बैक्टीरिया को मार नहीं रहे हैं बट उसकी जो ग्रोथ है उसको इनहिबिट कर रहे हैं, वो क्या कहलाएंगे? ऑप्शन में एंटीसेप्टिक, बैक्टीरिसाइड, फंगिसाइड या फिर बैक्टीरियोस्टेट। तो यहाँ पर ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया को क्या कर रहे हैं, इनहिबिट कर रहे हैं, स्टॉप कर रहे हैं, बट मार नहीं रहे हैं। यदि मारना पूछते तो बैक्टीरियोसाइड बोलते हैं हम, बट इनहिबिट कर रहे हैं बैक्टीरिया की ग्रोथ को तो क्या होगा वो bacteriostat. Next is the normal serum potassium level. तो नॉर्मल सीरम पोटेशियम लेवल कितना होता है? तो होता है 3.5 टू 5 MEQ पर लीटर। आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका? C. Next is all of the following are neurotransmitters except. तो सभी यहाँ पर क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर हैं, किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में है डोपामाइन, गाबा, गा, गाबा एंड सीरोटोनिन, और डी है यहाँ पर ट्रोपोनिन। तो डोपामाइन, गाबा, सीरोटोनिन तीनों क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर हैं, और जो ट्रोपोनिन है ये न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर warm dry pink skin is seen in. तो स्किन कैसी है, वार्म है, ड्राई है और पिंक है। तो ये किस कैटेगरी के शॉक में देखने को मिलेगी? ऑप्शन में हाइपोवॉल्मिक, कार्डियोजेनिक, एनाफिलेक्टिक या फिर न्यूरोजेनिक। तो ये जो वार्म ड्राई पिंक स्किन देखने को मिलेगी एनाफिलेक्टिक शॉक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 73, Jones criteria guides the diagnosis of. Jones criteria किसके लिए यूज किया जाता है? ऑप्शन में infective endocarditis, rheumatic fever, congenital heart disease and sorry congestive heart failure and congenital heart disease. तो यहाँ पर पूछा है कि जो जोन्स क्राइटेरिया है ये किसके लिए यूज़ किया जाता है। तो जोन्स क्राइटेरिया का यूज़ है जो किसके लिए किया जाता है, रूमेटिक फीवर के लिए। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, B. Next is abdominal muscle guard is present in. तो एब्डोमिनल मस्कल गार्ड है जो किसमें प्रेजेंट रहता है? ऑप्शन में एसाइटिस, पेरिटोनाइटिस, हेमरॉइड्स या फिर पेप्टिक अल्सर। तो जो एब्डोमिनल मस्कल गार्ड है ये किसमें देखने को मिलेगा?
तो ये देखने को मिलता है पेरिटोनाइटिस में। किसमें देखने को? पेरिटोनाइटिस में। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा B, abdominal guarding is the tensioning of the abdominal wall muscle to guard. तो जनरली प्रेशर, पेरिटोनाइटिस में जो पेरिटोनियम है उस पर प्रेशर रहेगा, इन्फेक्शन होगा, थोड़ा बहुत फ्लूइड भी कलेक्ट होगा, जिसके कारण क्या होगा, एब्डोमिनल मसल्स में क्या रहेगा, थोड़ा बहुत आपको इन्फ्लामेशन के कारण जो यहाँ पर टर्म यूज़ किया गया है, जो मसल्स में टेंशनिंग, इसके कारण क्या टर्म यूज़ किया गया है, एब्डोमिनल गार्डिंग, जिसको एक डिफेंस मस्कुलेचर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है warfarin toxicity can be treated with. तो यदि किसी को वारफरिन ओवरडोज हुआ है तो कौन ऐसा एजेंट है जो यूज़ किया जाएगा ट्रीट करने के लिए, तो होगा विटामिन के, फाइटोनाडिन। तो आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका ए। यदि वारफरिन, सॉरी हेपेरिन पहले आ चुका है इसी में क्वेश्चन हमने पढ़ा है जो अभी, तो उसमें हेपेरिन के लिए क्या दिया, प्रोटामाइन सल्फेट। यदि वारफरिन टॉक्सिटी होती है तो फाइ-, फाइटोडोनामाइड या फिर vitamin K. Next is which hormone is released from zona glomerulosa. Zona glomerulosa से कौन सा हार्मोन सीक्रेट होता है, तो वो एल्डोस्टेरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 77, which of the following condition is an early symptom of myasthenia gravis. तो मायस्थेनिया ग्रेविस का अर्ली सिम्टम क्या है? ऑप्शन में ptosis, dysphagia, fatigue improving in the evening और रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस। तो मायस्थेनिया ग्रेविस में सभी सिम्टम देखने को मिलेंगे, बट टोसिस की कंडीशन है जो अर्ली सिम्टम है मायस्थेनिया ग्रेविस का माना जाता है। इसमें क्या होता है, ड्रोपिंग आई। क्या है, ड्रोपिंग आई। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, ए, टोसिस है जो फर्स्ट और अर्ली सिम्टम है। नेक्स्ट है, जब baby with cyanotic spells can be calm by providing. यदि किसी बेबी को साइनोटिक स्पेल्स की कंडीशन हो रही है तो उसको किस तरीके की पोजीशन देंगे? ऑप्शन में फॉलोअर्स, नी चेस्ट, सुपाइन या फिर प्रॉन। साइनोटिक स्पेल्स बेबी के लिए जो पोजीशन देंगे हम वो कौन सी पोजीशन होगी? तो वो पोजीशन होगी नी चेस्ट पोजीशन। कौन सी पोजीशन होगी? नी चेस्ट पोजीशन देंगे ताकि जो साइनोटिक स्पेल्स की कंडीशन हुई हो, जो बेबी किस तरीके का हो रहा है, ब्लू स्टिंग कलर का हो रहा है, जिसमें बेबी के और जो बेबी है स्किन और जो लिप्स हैं पूरे तरीके से ज़्यादातर ब्लू देखने को मिल रहे हैं, तो इस कैटेगरी में बेबी को जो हम पोजीशन देंगे वो क्या होगी, knee chest position. Next lead poisoning is also known as, lead poisoning के लिए दूसरा टर्म यूज किया गया है वो क्या है, plumbism. Next is Logan bow is used post operatively after surgical repair of. Logan bow किसके लिए यूज किया जाएगा? आफ्टर सर्जरी के लिए, आफ्टर सर्जरी के बाद, तो वो होगा क्लेफ्ट लिप पैलेट के लिए। तो आंसर होगा आपका यहाँ पर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 81, the technique of psychoanalysis includes the following except. Psychoanalysis technique सभी हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में एक्सप्लोरेशन, फ्री एसोसिएशन, ट्रांसफरेंस या फिर क्ले एसोसिएशन। तो साइको एनालिसिस टेक्निक में सभी आती हैं बट क्ले एसोसिएशन है जिसका पार्ट नहीं है। Next is what is the total score in mini mental status examination. MMSE में मिनी मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन में जो टोटल स्कोर होता है वो कितना होता है? तो ये होता है 30। कितना? 30। आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका? B. Next is omega sign is seen in which of the following. तो ओमेगा साइन किस डिसीज में देखने को मिलेगा? एनजीएस पेशेंट में, डेल्यूट पेशेंट, डिप्रेस्ड या फिर नेगेटिव पेशेंट में, सॉरी नेगेटिविस्टिक पेशेंट में। तो जो ओमेगा साइन देखने को मिलता है ये देखने को मिलेगा किसमें? डिप्रेस्ड पेशेंट में। Next is Reema is admitted in psychiatric ward, refuse to eat breakfast by stating that the food is poison. The kind of response is an example of. तो जो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हमने जो गुजरात 2018 का पेपर था उसमें था, उसमें आंसर मेरे से गलत हो गया था। तो उसका आंसर क्या है आपका कि यदि रीमा नाम की कोई पेशेंट कंप्लेन कर रही है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था कि आपका आंसर गलत है मैम, तो यस बिल्कुल आपने सही कहा था, मेरा आंसर गलत था कि यदि कोई पेशेंट साइकेट्रिक वार्ड में है, अपने खाने के लिए रिफ्यूज़ कर रही है, कह रही है कि इसमें पॉइजन है, तो ये क्या है? उसका डिल्यूजन है, क्या है? भ्रम है उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, क्रोनोथेरेपी इज। तो क्रोनोथेरेपी क्यों दी जाती है? ऑप्शन में manipulating patient sleep schedule, manipulating patient's environment, adjusting to stimuli या फिर एडजस्टिंग वर्किंग आवर। तो क्रोनोथेरेपी यहाँ पर एक क्रायोथेरेपी नहीं है, ये क्या है? क्रोनोथेरेपी। क्रोनोथेरेपी क्यों दी जाती है? ताकि पेशेंट का जो बेड टाइम है, स्लीपिंग पैटर्न है, उसको चेंज किया जा सके, ताकि नाइट में जो स्लीपिंग टाइम रहे उसका बेटर रहे। तो स्लीप शेड्यूल को चेंज करने के लिए, मैनिपुलेट करने के लिए क्रोनोथेरेपी यूज़ की जाती है। नेक्स्ट है ऑटिस्टिक चाइल्ड सोच। यदि जिस बच्चे को ऑटिस्टिक चाइल्ड है, यदि कोई बच्चा, तो क्या करेगा? No, not wanting to eat, crying for attention, catatonic like rigidity, enjoying being with people. जो ऑटिस्टिक चाइल्ड होंगे ये क्या करेंगे? ये करेंगे कैटाटोनिक लाइक रिजिडिटी, एक पोजीशन में अच्छे तरीके से जकड़ के बैठ जाएंगे। Next rapid succession of incomplete and poorly connected ideas. तो rapid succession of incomplete and poorly connected ideas के लिए कौन सा टर्म यूज किया गया है? तो है डिरेलमेंट।
Next is the stage of growth and development which is concerned with role identification. तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की कौन सी स्टेज में जिसमें रोल आइडेंटिफिकेशन को लेके कंसर्न रहेंगे? ऑप्शन में ओरल, ऑडिपल, लेटेंसी या फिर जेनाइटल स्टेज। तो जेनाइटल स्टेज में क्या रहेंगे? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की जो जेनाइटल स्टेज में इसमें रोल आइडेंटिफिकेशन को लेके कंसर्न है जो रहेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर question number 89, best prophylaxis for febrile seizure. Febrile seizure का मतलब होता है ऐसे सीजर्स और फिट्स जो ओनली फीवर्स के टाइम पर में ही आएंगे, ऐसे नॉर्मली नहीं आएंगे। फेब्राइल सीजर को का जो प्रोफाइलैक्सिस ट्रीटमेंट है वो क्या है? डाइजापाम। क्या है? डाइजापाम। फिनोबार्बिटोन तब दिया जाता है, सॉरी फेनिटोइन तब दिया जाता है जब सीजर्स आ रहे हों या फिर बार बार आ रहे हों, बट जो फेब्राइल सीजर्स का प्रोफाइलैक्सिस पूछते हैं तब क्या है? डाइजेपाम। Next is a major side effect of haloperidol. तो हेलोपेरिडोल का जो मेजर साइड इफेक्ट है वो क्या है? वो dry mouth. Next is a classical feature of O S A S. O S A S का यहाँ पर क्लासिकल फीचर पूछा गया है। तो ओ एस ए एस का जो क्लासिकल फीचर है वो क्या है? ऑप्शन में snoring, sneezing, early morning awakening या फिर बर्स्ट ऑफ एनर्जी। OSAS का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो क्या? ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम। तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम में क्या होगा? जनरली स्नोरिंग है जो सबसे ज़्यादा देखने को आपको मिलेगी। आंसर क्या होगा आपका यहाँ पर? A. Next question, question number 92, who is the first psychiatric nurse? तो पहली साइकेट्रिक नर्स कौन थी? लिंडा रिचर्ड्स। कौन थी? लिंडा रिचर्ड्स। तो आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? B. Next is Parkinson's disease is caused by. तो पार्किंसंस के होने का कारण क्या है? ऑप्शन में death of brain cells due to old age, hereditary factors, impairment of dopamine producing cells in the brain और डी है यहाँ पर demyelination of the nerve cells. तो पार्किंसंस डिसीज है जनरली ओल्ड एज में ही होती है, बट इसका जो मेन रीजन है वो क्या है? Impairment of dopamine producing cells in the brain. Next is antidote for methanol. तो मेथनॉल का एंटीडोट क्या है? एथेनॉल। बहुत ही इजी है याद करना, मेथनॉल का एंटीडोट क्या है? एथेनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है psychoanalytic therapy was developed by. तो जो साइकोएनालिटिकल थेरेपी है किसने दी थी? ये दी थी सिगमंड फ्रूड ने। तो आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका? ए। सिगमंड फ्रूड ने क्या दी थी? Psychoanalytical therapy. Next is sleep walking is otherwise called. तो स्लीप वॉकिंग के लिए कौन सा टर्म यूज किया गया? सोमनाम्बुलिज्म।
तो ये भी आपको 2018 के पेपर में था। नेक्स्ट है definitive treatment of all type of phobia. तो डेफिनेटिव ट्रीटमेंट क्या है फोबिया, सभी टाइप के फोबिया को ट्रीट करने के लिए। ऑप्शन में behaviour therapy, social therapy, avoidance therapy या फिर ड्रग थेरेपी। तो सभी टाइप के डर को दूर करने के लिए, फोबिया को दूर करने के लिए बिहेवियर थेरेपी है जो बेस्ट ट्रीटमेंट माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, OCD is best managed with which of the following psychotherapy. तो ओसीडी किस थेरेपी से बेस्ट साइकोथेरेपी से मैनेज की जा सकती है? ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ऑप्शन में psychodynamic, interpersonal, cognitive behaviour therapy या फिर सपोर्टिव थेरेपी। तो ओसीडी के लिए बेस्ट ट्रीटमेंट क्या होगा? Cognitive behaviour therapy. नेक्स्ट है यहाँ पर question number 99, the most important factor in a therapeutic relationship. Therapeutic relationship के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या होगा? ऑप्शन में ट्रस्ट, नॉलेज, प्रोफेशनलिज्म या फिर मोटिवेशन। तो बेस्ट और इम्पोर्टेंट थेराप्यूटिक रिलेशनशिप के लिए जो फैक्टर होगा वो क्या होगा? ट्रस्ट। लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, common risk factor in patient with severe depression. यदि कोई पर्सन सीवियर डिप्रेशन कैटेगरी का है तो जो कॉमन रिस्क फैक्टर है वो क्या होगा? ऑप्शन में फ्लैटिजिबिलिटी, हेलुसिनेशन, एजिटेशन या फिर सुसाइडल टेंडेंसी। तो यदि कोई पर्सन सीवियर डिप्रेशन का है तो उसको सुसाइडल टेंडेंसी, सुसाइड करने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका? डी। तो गाइज ये था गुजरात का पेपर जो कि 20 जून को हुआ था, हमने सॉल्व कर लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो हमारा रहेगा कोविड नाइन्टीन को लेके, जो कि एग्जाम में बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं। So thank you for watching us, bye bye.